Hi guys, welcome back to NB Learning. हम कर रहे हैं इस्माइल आबिद की बुक ऐसा ही सिस्टम। पेज नंबर है 214 और इसका एक लाइन का सवाल है जो कि पेज नंबर 213 पे है। आसान सा है। आ, सवाल है कि एक मकम का मकब का कहता है हुजम मालूम करें जबकि इसका हर ज़िला आठ सी सेंटीमीटर का। तो वॉल्यूम मालूम करने का फार्मूला होता है, जितनी भी साइडें दी हुई हैं उसका आपस में मल्टीप्लाई कर दें, सीधी सी बात। तो इसने कहा है कि हर साइड आठ सेंटीमीटर है, तो मकब है, मकब शेप है, यानी कि उसके तीन जो हैं आपके पास साइडें होंगी, तो आठ को तीन दफ़ा मल्टीप्लाई कर दें, आठ सौ बारह मकब सेंटीमीटर आपके पास आंसर आ जाएगा। इसी तरह अगला सवाल है, एक 45 डिग्री ट्रायंगल का एरिया मालूम करें जबकि A is equal to eight centimetre. Triangle इसने बनाई भी हुई है, अगर आप लेफ़्ट साइड पे देखें तो एक ट्रायंगल इसने 45 की डिग्री से बनाई, एंगल से बनाई हुई है। और एक चीज़ आपको पता होना चाहिए कि एरिया मालूम करने में एंगल का कोई ताल्लुक नहीं होता। हमारे पास फार्मूला होता है one by two multiply by अमूद मल्टीप्लाई बाय कायदा, यानी कि multiply by perpendicular multiply by base. तो जैसा कि आप लेफ़्ट साइड पे ट्रायंगल में देख सकते हैं कि इसका अमूद भी ए है और इसका कायदा भी ए है, यानी कि अमूद और कायदा की वैल्यू सेम है। तो ए की वैल्यू उसने आठ दी हुई है। जब आठ इसमें आप पुट करें तो आपको पता लगता है कि अमूद और कायदा की वैल्यू एक ही है, यानी कि आठ है। तो फार्मूले के मुताबिक one by two multiply by अमूद मल्टीप्लाई बाय कायदा, और अमूद और कायदा दोनों ही ए हैं, तो ए की वैल्यू आठ है, उसको दो दफ़ा मल्टीप्लाई करके आप दो पे जब डिवाइड करेंगे तो आपके पास आ जाएगा जनाब ट्रायंगल का एरिया, जो कि थर्टी टू मुरब्बा सेंटीमीटर होगा। इसी तरह एक और सवाल है कि इक्विलेटरल इक्विलेटरल ट्रायंगल का रकबा मालूम करें। अच्छा, ये एक ऐसी ट्रायंगल होती है, आप याद रखें, इक्विलेटरल ट्रायंगल ऐसी ट्रायंगल होती है जिसकी तीनों साइडें बराबर होती हैं। यानी कि आप देखें लेफ़्ट साइड पे इसने एक पिक्चर बनाई हुई है जिसमें लेफ़्ट, राइट और नीचे तीनों साइडें उसने ए ए कही हुई हैं। तो इसका मतलब है कि तीनों साइडें एक ही डायमेंशन की हैं, तीनों साइडें बराबर हैं। ये एक ट्रायंगल की ख़ास किस्म होती है जिसमें तीनों साइडें बराबर होती हैं। तो इसको एरिया मालूम करने का फार्मूला भी दिया हुआ है, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। वैसे तो जो आम ट्रायंगल होती है उसमें हम लिखते हैं one by two multiply by A multiply by B, यानी कि अमूद मल्टीप्लाई बाय कायदा। लेकिन इसमें क्या करेंगे हम <clears throat> कि इसमें हम एच लेते हैं।
एच मल्टीप्लाई बेसिकली होगा तो वही अमूद, यानी कि एच आप देख लें कि ये हाइट ही है बेसिकली, लेकिन इसने एच से डिनोट किया हुआ है। <clears throat> तो एरिया आ जाएगा हमारे पास H multiply by A dividing by two. तो एक और चीज़ आपने हमेशा याद रखनी है, जो इक्विलेटरल ट्रायंगल होती है इसके तीनों एंगल जो है वो साठ डिग्री के होते हैं। इसने इसमें एंगल दिया नहीं हुआ, लेकिन इक्विलेटरल ट्रायंगल के नाम से आपके जहन में आना चाहिए कि इसके तमाम एंगल, तीनों एंगल साठ डिग्री के हैं और तीनों साइडें बराबर हैं। तो टेन सिक्सटी जो है हम ले लेते हैं, और वो हम क्यों ले लेते हैं, क्योंकि हमने <clears throat> इसका एरिया निकालना है और एरिया निकालने के लिए हमें अमूद चाहिए। तो हाइट उसने जो है वो शो कराई हुई है, लेकिन उसकी एग्जैक्ट वैल्यू नहीं दी हुई। तो टेंजेंट सिक्सटी बराबर हो जाएगा अमूद ओवर कायदा। टेन सिक्सटी की वैल्यू आप कैलकुलेटर से ले लेंगे, ज़ीरो पॉइंट एट सिक्स सिक्स आ जाएगी, और अमूद बते कायदा, <clears throat> और कायदा की वैल्यू यानी कि ए की वैल्यू उसने दी हुई है आठ सेंटीमीटर। यहाँ से आपने अमूद निकाल लेना है, ज़ीरो पॉइंट एट सिक्स सिक्स को मल्टीप्लाई कर जब करेंगे आठ के साथ तो आपके पास अमूद आ जाएगा six point nine two eight centimetre. अब आपको पता है कि ट्राइंगल का एरिया मालूम करने का फार्मूला क्या होता है, अमूद मल्टीप्लाई बाय कायदा डिवाइडिंग बाय टू। तो <clears throat> इसमें आप वो वैल्यूज़ रख दें। कायदा की वैल्यू तो उसने ऑलरेडी हमें दी हुई थी जो कि आठ है, लेकिन एच की वैल्यू, अमूद की वैल्यू हमने मालूम की जो कि आई six point two nine eight और डिवाइडिंग बाय टू जो कि फार्मूले वाला है, यानी कि ए जमा B, A multiply by B dividing by two. ये ट्राइंगल का एरिया मालूम करने का फार्मूला है। तो एरिया आ जाएगा खैर twenty seven point seven one two मुरब्बा सेंटीमीटर। बस इस इक्विलेटरल ट्राइंगल के का आपने एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि तीनों साइडें बराबर होंगी और एंगल साठ डिग्री के होंगे। <clears throat> बाकी इसको हल करना कोई मुश्किल काम नहीं है। उसके बाद एक मुंदरजा ज़ैल ट्रेपोजाइड का रकबा और मुहीत मालूम करें। तो ये एक शक्ल है जिसको ट्रेपोजाइड कहते हैं, आपके सामने आप देख सकते हैं लेफ़्ट साइड पे। और इसका एरिया मालूम करने का फार्मूला जो है वो हमें स्क्रीन पे दिया हुआ है। इसने साथ में ए की वैल्यू भी दी हुई है, ए की वैल्यू दस सेंटीमीटर है, बी की भी दी हुई है बाईस सेंटीमीटर है और एच की भी दी हुई है पंद्रह सेंटीमीटर है। फार्मूला आपके सामने है, ए जमा B dividing by two multiply by H. अब ए भी दिया हुआ है, बी भी दिया हुआ है, एच भी दिया हुआ है। जस्ट आप इस फार्मूले में उसको पुट करें और आपके पास क्या होगा, आंसर आ जाएगा किसका, ट्रेपोजाइड, ट्रेपोजाइड का आपके पास क्या आ जाएगा जनाब, एरिया आ जाएगा।
इस फार्मूले में जब आप वैल्यू पुट करेंगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा 240 मुरब्बा सेंटीमीटर, जो कि आ जाएगा जनाब आ, इसका एरिया आ जाएगा ट्रेपोजाइड का। तो छोटे छोटे से सवाल हैं, आसान आसान से सवाल हैं, तो मैंने सोचा इनको जल्दी जल्दी पिक्चर लेते हैं तस्वीर और थोड़ा बहुत इनको ब्रीफ कर देते हैं। मुझे नहीं लगता इसमें कुछ ख़ास इंपॉर्टेंस है, क्योंकि इतने छोटे सवाल तो मुश्किल ही है पेपर में आए, लेकिन ये है कि क्योंकि अब एक सिलेबस है तो उसको गो थ्रू करना है, तो इस रेफरेंस से हम इसको देख रहे हैं। तो ये थे आज के हमारे कुछ सवाल छोटे छोटे से। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ।